नमस्कार दोस्तों, bhel share में आज के ट्रेडिंग सेशन में 4.11 परसेंट की क्लियर गिरावट नजर आ रहा है। उसी के साथ में देखेंगे पिछले तीन चार दिन से लगातार यहाँ पे रेड कैंडल बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो क्या यहाँ पे स्टॉक में और भी गिरावट आने का संभावना रहेगा या फिर स्टॉक यहाँ से फिर से ऊपर के साइड में बाउंस कर सकता है क्या? अगर ऊपर जाएगा तो क्या टारगेट रहेगा, नीचे जाएगा तो क्या सपोर्ट लेवल रहेगा? सभी कंडीशन के इस वीडियो में क्लियरली समझने वाले हैं, तो इस वीडियो को कंप्लीटली एंड तक जरूर जरूर देखिए। दोस्तों bhel share को डिटेल में समझने के लिए सबसे पहले चार्ट को लगाएंगे यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे। जब हम चार्ट को वीकली टाइम फ्रेम पे नोटिस कर रहे हैं तो देखेंगे ओवरली स्टॉक आपको क्लियरली एक अप ट्रेंड में कंटिन्यू करता नजर आ रहा है। स्टॉक यहाँ से अपना प्रीवियस का जो रेजिस्टेंस लेवल था उसको ब्रेकआउट करके ऊपर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इवन आप देखेंगे यहाँ से भी एक रेजिस्टेंस लेवल था 198, 199 में, इसको भी ब्रेकआउट किया और अभी स्टॉक जहाँ तक हाई लगा दिया देखेंगे यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस लेवल आपको नजर आएगा, जैसे कि आप देख सकते हो ये वाला है, ठीक है। तो अगर इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा तो अगला रेजिस्टेंस लेवल आपको देखने को मिल रहा है तीन सौ तिरपन रुपये पैंसठ पैसा में। थोड़ा सा मैं यहाँ पे भी जूम कर लेता हूँ। देखिए स्टॉक में भले आपको यहाँ पर रेड कैंडल बनता हुआ देखने को मिले, लेकिन स्टॉक में तेजी का संभावना रहेगा। स्टॉक यहाँ से फिर से ऊपर के साइड में बाउंस करने का संभावना रहेगा, क्योंकि ये रेड कैंडल कोई गिरावट का सिग्नल नहीं है। ये रेड कैंडल जो है लोग यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं, इसी वजह से रेड कैंडल बन रहा है, लेकिन ये सेलिंग का कैंडल नहीं है। सेलिंग का कैंडल कब बनेगा? जब ये वन नाइन्टी नाइन के नीचे आ जाएगा तभी देखेंगे स्टॉक में गिरावट आ जाएगा। और ये आपको पता कैसे चलेगा, तो आप देखेंगे ये ग्रीन कैंडल के नीचे अगर क्लोजिंग करते हैं तो समझेगा स्टॉक में वीकनेस बन सकता है, लेकिन मेरे लिए स्ट्रॉन्ग यहाँ पे 199 का लेवल दिखाई दे रहा है। अगर इसको ब्रेकडाउन करेगा तो अभी गिरावट आ सकता है, अदरवाइज स्टॉक यहाँ से अभी भी ऊपर जाने का संभावना क्लियरली नजर आ रहा है। तो bhel share को अगर डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट को नोटिस करेंगे तो देखेंगे ओवरली अभी के लिए जो हमारे सामने रेजिस्टेंस लेवल आपको नजर आ रहा है 276 में है। जैसे स्टॉक अपना 276 का लेवल को ब्रेकआउट करेगा, 277 मान सकते हो क्योंकि 276.95 है तो 277 रहेगा। तो जैसे इसको ब्रेकआउट करेगा तो स्टॉक में तेजी का मूवमेंट बनेगा। तो टारगेट को समझते हैं कि कितना ऊपर जा सकते हैं। देखिए दोस्तों स्टॉक जब ऊपर बढ़ रहा था तो यहाँ से टू फोर्टी थ्री या टू फोर्टी फोर के लेवल को ब्रेकआउट करके स्टॉक ऊपर बढ़ रहा है। तो टारगेट को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे ना, ब्रेकआउट वाला पॉइंट से स्विंग लो तक हम ड्रॉ करेंगे फिबोनाची का लेवल। तो हमें दिखाई दे रहा है पहला टारगेट जो कि दो सौ सत्तर रुपये सत्तर पैसे में था, ऑलरेडी हिट हो चुका है। और दूसरा टारगेट नजर आ रहा है यहाँ पे तीन सौ चौदह रुपये पचपन पैसे में। तीसरा टारगेट दोस्तों तीन सौ अट्ठावन रुपया या फिर आप मान सकते हो हाँ तीन सौ अट्ठावन रुपया। और चौथा रहेगा three eighty five point five zero. दोस्तों पे सारे कंडीशन को क्लियरली मैंने आपके सामने एक्सप्लेन किया। फिर भी दोस्तों मन में कोई डाउट है तो कमेंट करके जरूर पूछिए। वीडियो को लाइक करिए, आपकी छोटी सी लाइक मुझे इंकरेज करती है और भी अच्छे अच्छे स्टॉक को सिलेक्ट करके आपके सामने वीडियो प्रेजेंट करने के लिए। स्टॉक में दोस्तों बाय सेल होल्ड करने की कोई भी सलाह सुझाव नहीं है, वीडियो एजुकेशन पर्पज से बनाया गया। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।